नमस्कार, आप देख रहे हैं संवाद 365। मैं हूं देवेंद्र प्रसाद। आज हमारे साथ मौजूद हैं भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश प्रवक्ता व विकासनगर से विधायक श्री munna singh chouhaan जी, जिनसे हम बात करेंगे उत्तराखंड की जनता से सरोकार रखने वाले अलग-अलग विषयों पर, अलग-अलग मुद्दों पर।
munna singh chouhaan, एक ऐसा नाम जिससे आज हर कोई वाकिफ है। भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश प्रवक्ता और विकासनगर विधायक munna singh chouhaan ने अपने राजनीतिक करियर की शुरुआत साल उन्नीस सौ इक्यानवे में जनता दल में शामिल होकर की थी, जहां उन्होंने निडर होकर समाज हित में कार्य किए थे। वहीं तकरीबन तीस दिन की दीर्घ अवधि तक उन्होंने बहुजन समाज पार्टी भी ज्वाइन की, लेकिन मन में समाज के लिए कुछ कर गुजरने की भावना के चलते उन्होंने पार्टी छोड़ दी। बीएसपी को छोड़ने के बाद munna singh chouhaan ने दिवंगत पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के नेतृत्व में बीजेपी पार्टी को ज्वाइन किया। लेकिन वो कहते हैं ना कि कुछ कर गुजरने की राह में अक्सर कई अड़चनें बाधाएं बन जाती हैं। शायद इसीलिए रूलिंग पार्टी में एक्टिव मेंबर होने के बाद भी उन्होंने पार्टी से इस्तीफा दे दिया, जिसके बाद दो हज़ार बारह में munna singh chouhaan ने दोबारा भारतीय जनता पार्टी में वापसी की। तो चलिए जानते हैं munna singh chouhaan के राजनीतिक सफर के बारे में। आपकी बात संवाद365 के साथ।
अ, munna singh chouhaan जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
अ, चौहान जी, अ, शुरुआत मैं यहीं से करूंगा। आप समाजवादी पार्टी में रह चुके हैं, आप बहुजन समाजवादी पार्टी में रह चुके हैं, अब आप भारतीय जनता पार्टी में हैं और प्रदेश प्रवक्ता हैं। सवाल ये है कि भारतीय जनता पार्टी के चेहरों से प्यार है, लोगों से प्यार है, या भारतीय जनता पार्टी की नीति से प्यार है?
देखिए, राजनीति करने वाले हर व्यक्ति के आ, दो पहलू है। एक पहलू है उसके निजी इंटरेस्ट। मैं ऐसा समझता हूं, क्योंकि मैं हिपोक्रेसी में यकीन नहीं करता कि मैं हर चीज़ को बिल्कुल आ, बहुत शुगर कोटेड तरीके से कहूं। मैं मानता हूं इंटरेस्ट भी अपनी जगह है, लेकिन उसके साथ ही साथ पार्टी के नीति और कार्यक्रम एक बड़ा पक्ष होता है। नीति और कार्यक्रमों से सहमति बनने के बाद उसके बाद आदमी उसके अंदर अपने हितों को तलाशता है। आ, जैसे आपने अभी सवाल किया तो यदि मैं एक पार्टी और जोड़ूं तो जब समाजवादी पार्टी नहीं थी तो जनता दल था। तो I started my career with जन, with Janata Dal. I was Janata Dal MLA in 1991। और जो मैंने ये कहा, राजनीति में शायद ये यथार्थ है कि थोड़े बहुत कॉम्प्रोमाइजेस व्यक्ति भी करते हैं और थोड़े बहुत कॉम्प्रोमाइजेस पार्टी भी करती है।
देश काल परिस्थिति के हिसाब से राजनीतिक दल भी अपने आप को रीओरिएंटेट करती है और विचारों में भी अपने बहुत सारी चीज़ों में एक प्रकार से समन्वय स्थापित करती है, बहुत सारे कुछ चीज़ों में परिवर्तन लाती है, अपने नज़रिए को थोड़ा बहुत बदलती है।
तो ये माना जाए कि उस समय आप समाजवादी पार्टी और बहुजन समाजवादी पार्टी की नीति से असहमत थे, तब आपने भारतीय
देखिए, जहाँ तक तो बहुजन समाज पार्टी का था, बाई चांस था, या ये भी आप कह सकते हैं बहुत सुविचारित निर्णय नहीं था, और वो एक ऐसा पड़ाव था कि मैं दिन गिन करके बाकायदा तीस दिन से ज़्यादा कम समय बीएसपी में रहा हूँ, चुनाव लड़ने से लेकर के। लेकिन yes, I did a fairly long this thing tenure in Janata Dal and Samajwadi Party, और उसके बाद बीजेपी में आया। बीजेपी में इस देश के महान नेता श्रद्धेय अटल बिहारी वाजपेयी जी जब देश के प्रधानमंत्री थे, तब Dehradun के परेड ग्राउंड में उनके मंच पर मैंने भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन की और उसके बाद थोड़े मेरे मतभेद हुए। आ, उसके बहुत डिटेल्स में जाने की ज़रूरत नहीं है कि पार्टी से मतभेद हुए या व्यक्तियों से मतभेद हुए, बट जब मैंने भारतीय जनता पार्टी छोड़ी थी तो मैंने बड़ा एक और कभी उसके अलावा मैंने तीसरा बयान नहीं दिया। मैंने हमेशा एक बयान दिया था। पहला बयान दिया था कि मुझे काम करने का स्पेस नहीं मिला, मैं वर्कहॉलिक किस्म का आदमी हूं।
बीच में रोक रहा हूं, तो क्या स्पेस की कमी के कारण 2009 में आपने जो विधानसभा की सदस्यता थी उससे तीन साल पहले ही इस्तीफा दे दिया था?
हाँ, ये रिस्क लेने का भी मादा मेरे ख्याल से सबको नहीं हो सकता कि रूलिंग पार्टी की एक्टिव मेंबरशिप, रूलिंग पार्टी की एक्टिव मेंबरशिप तीन साल पहले छोड़ दें। आई टुक दैट रिस्क और मैंने उसकी कीमत भी अदा की। उसके बाद मैं आठ नौ साल पैदल रहा। लेकिन जैसा मैंने कहा कि कुछ चीजों में आ, हर आदमी की कुछ पर्सनालिटी के अपना कुछ, मैं कुछ चीजों के मामले में, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि वो अच्छी बात है, लेकिन मैं कुछ मामले में हार्ड हेडेड हूं। बहुत सारी चीजों में मैं भी कॉम्प्रोमाइज करता हूं, बहुत सारी चीजों में मैं अनकॉम्प्रोमाइजिंग हूं। तो हार्ड हेडेड हूं, तो शायद हो सकता है इसी वजह से मुझसे ये आ, मैंने ये कदम उठाया हो। अब वो देश काल परिस्थिति के मुताबिक था। आज हम उसको ये भी कह सकते हैं कि वो एक भूल थी।
क्या ये माना जाए कि भा, भारतीय जनता पार्टी में Munna Singh Chauhan ji one man army है जिनकी बात सुनी जाती है?
नहीं, नो, मैंने आपको एक बात और बता रहा हूं।
जी।
मैंने 2009 में भारतीय जनता पार्टी को जब छोड़ा था और उसके बीच में और इस दौर में जब मेरी वापसी हुई, वापसी कोई बहुत सालों बाद नहीं हुई, वापसी में लगभग बारह में या उसमें वापस आ ही गया था, पहले आ गया था शायद। तो जब वापसी हुई उस बीच में मैंने रियलाइज किया, देखिए एक इंट्रोस्पेक्शन, आत्म अवलोकन भी एक बहुत जरूरी चीज होती है। तो इंट्रोस्पेक्शन के जरिए हमने ये महसूस किया कि यस, आपको संगठन की एक ताकत है, संगठन की एक मर्यादाएं हैं, संगठन में आपको तालमेल बैठा करके चलना है। आवश्यक नहीं है कि संगठन सारी चीजें आपके अनुसार चलें, बल्कि आपको संगठन की रीति नीति के हिसाब से अपने आप को ढालना पड़ता है। तो मैंने ऐसा महसूस किया शायद उस एडजस्टमेंट बनाने में या उस तालमेल बैठाने में मैं उस दौर में असफल रहा हूँगा, इसलिए मैंने but I am very comfortable with the BJP now. और आ, मुझे पार्टी में स्पेस भी मिलता है, पार्टी में संगठन में भी मुझे काम करने का, जैसा आपने खुद कहा मैं आज पार्टी का प्रवक्ता भी हूँ, पार्टी को रिप्रेजेंट करता हूँ और मुझे किसी प्रकार की कोई शिकायत नहीं। I am thick and thin with the party.
Sir, भारतीय जनता पार्टी खासकर जो त्रिवेंद्र सिंह रावत जी हैं, उत्तराखंड के मुख्यमंत्री हैं, वो बात करते हैं जीरो टॉलरेंस की। नेशनल हाईवे एनएच घोटाला, उसमें आपका ही एक स्टेटमेंट था, मैं बोलना चाहूँगा। आपने कहा था कि इस घोटाले में जो कांग्रेस के एक नेता है उनके अकाउंट में भी सात या आठ करोड़ रुपए आया है, तो क्या ये बात सच है? अगर सच है तो क्या इस पे कोई कार्रवाई हुई या होगी?
नहीं, ऐसा नहीं कहा था मैंने, मैं थोड़ा सा उसको चेंज कर रहा हूं। हमारा बयान यह था कि बाकायदा पिछले विधानसभा चुनाव से पहले कांग्रेस के खाते में पैसा ट्रांसफर हुआ और उसमें जो कॉज ऑफ सस्पिशन था, वो कॉज ऑफ सस्पिशन ये था कि जब कांग्रेस के लीडरशिप से पूछा गया कि पैसा कहां से आया, तो टॉप लीडरशिप से आदरणीय हरीश रावत जी से लेकर के और उनका पार्टी का जो ट्रेजरर था उसने तक नहीं ये कहा कि मुझसे तो चेक पे खाली दस्तखत कराए गए, मुझे नहीं पता ये पैसा आया कहां से और बांटा किस किस को गया। तो यदि पार्टी का लीडरशिप ये कहे कि मुझे नहीं पता भैया पैसा कहां से आया या पैसा ड्रॉ करके कहां कहां गया, तो obviously it will be shrouded in controversy और इसी वजह से सवाल खड़े हुए थे। अब चूंकि एनएच 74 में एसआई टीम ने एक प्रकार से फुल सर्कल इंक्वायरी कर ली, ठीक है, जिनके ऊपर जिनको दोषी होना था, इसलिए अब मैं यदि उसके बियॉन्ड जाकर के किसी के ऊपर डाउट कास्ट करूंगा तो इसका मतलब मैं एसआईटी के जांच के ऊपर सवाल खड़े कर रहा हूं, जबकि एसआईटी ने बहुत निष्पक्ष तरीके से, बहुत न्यूट्रलिटी के साथ और बहुत दक्षता के साथ इस पूरे स्कैम के अंदर काम किया है। तो इसलिए आज जो एसआईटी की फाइंडिंग है उससे हम सभी सहमत हैं।
सर, एक सवाल लेते हैं आपकी विधानसभा से। मुझे ये लगता है कि जो जौनसार भाबर का क्षेत्र है कुमाऊं और गढ़वाल जो ये मुद्दे हैं, इनके बीच में कहीं ना कहीं जो उत्तराखंड सरकार है उसका ध्यान जौनसार भाबर के विकास की ओर कम लगता जाता है, तो क्या आपको लगता है?
<laughs> पहले तो मैं जौनसार बावर का मूल निवासी जरूर हूं, मैं आज की तारीख में विधायक जौनसार बावर इलाके का नहीं हूं, मैं आज की तारीख में विधायक विकासनगर क्षेत्र का हूं। लेकिन जो आपने सवाल किया ये बिल्कुल गलत perception. In fact Jaunsar Bawar area का हमेशा फंड्स के एलोकेशन में और डेवलपमेंट के नजरिए से एक प्रकार से एडेड एडवांटेज रहा है। उसको इस बात का भी एडेड एडवांटेज मिलता रहा कि चूंकि वहाँ के बहुत बड़ी आबादी को जनजाति का दर्जा है, तो बहुत किस्म के जैसे जो स्पेशल प्रोग्राम्स होते हैं, ट्राइबल सब प्लान हैं, उसके एडिशनल फंड्स का एलोकेशन भी होता है, थोड़ा बहुत उसके लिए special consideration government of India के लेवल पर भी रहता है। तो यह कहना बिल्कुल गलत है। हाँ, ऐसी बातें लोग इसलिए समझते हैं और ऐसा करते हैं क्योंकि जौनसार बाबर एरिया Dehradun जिले का पार्ट है और Dehradun जिला राजधानी का जिला है। Dehradun ब्रिटिश टाइम से ही बहुत एक बहुत जिसे कहना चाहिए पढ़े लिखे लोगों का, नौकरी पेशे वाले लोगों का, रिटायर्ड लोगों का और एक हाई प्रोफाइल Dehradun का एक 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 हाई प्रोफाइल एक स्तर रहा है। तो उस कंपैरिजन में लोगों को लगता है कि हाँ साहब जौनसार बाबर का एरिया बहुत हुआ, लेकिन आज की तारीख में यदि आप देखेंगे तो वहां पर बहुत सारे क्षेत्रों में बहुत शानदार प्रगति की। हाँ, ये लेकिन ये सच है अपने आप में कि तमाम सारे एरिया जैसे हैं जिसमें बहुत स्थिति बहुत अच्छी नहीं है। जैसे शिक्षा के क्षेत्र में, शिक्षा के क्षेत्र से मेरा तात्पर्य ऐसा नहीं है अब वहां के बच्चे आकर के यहां पढ़ रहे हैं तो अच्छा कर रहे हैं, अच्छे नौकरी पैसे में भी जा रहे हैं, डॉक्टर्स भी बन रहे हैं, इंजीनियर्स भी बन रहे हैं, आईएएस भी बन रहे हैं, पीसीएस भी बन रहे हैं, आईपीएस भी हैं, पुलिस अफसर्स भी हैं, अब अदर सर्विसेज में भी है, टेक्निकल और इंजीनियरिंग सर्विसेज। लेकिन जब मैं ये कह रहा हूं जो वहां लोकल स्कूल कॉलेजेज है उसके स्टैंडर्ड पे यदि जब हम बात करते हैं तो उससे जरूर कई बार ये लगता है कि ये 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 बहुत खुशी का सबब नहीं है। तो ये तमाम सारी चीजें या या जौनसार बाबर हमेशा इस बात में, the people of Jaunsar Bawar always use to take a pride in saying कि जौनसार बाबर एक ऐसा एरिया उत्तराखंड के पर्वतीय क्षेत्रों में जहां माइग्रेशन नहीं है, जहां लोग अपना घर बार छोड़ करके नहीं गए, और उस इलाके को खेती बाड़ी तमाम सारी दृष्टि से सरसब्ज माना जाता था, सेल्फ रिलायंट। लेकिन काफी अरसे से हमने ये देखा कि बहुत तेजी से अब पलायन का सिलसिला वहां भी शुरू हो गया। तो ये इसको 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 निश्चित रूप से इसको चेक करने की जरूरत है। अभी इस बिगिनिंग है तो अभी से इस पे आ, और वो लगाम तब लगेगी जब लोकल लेवल पर एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगा। हम बागवानी को बढ़ावा देकर के रोजगार का सृजन करें, हम जो कृषि का स्वरूप है उसको परिवर्तित करके, ट्रांसफॉर्मेशन करके, टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके और तमाम सारे और ऑर्गेनिक फार्मिंग वगैरह में और वैल्यू एडिशन के काम में जाकर के हम वहाँ का जो एग्रो सेक्टर है उसको ट्रांसफॉर्म करने का काम करें, तो जो छोटी पॉपुलेशन वहाँ की, बहुत छोटी पॉपुलेशन वहाँ की, उसको निश्चित रूप से उसके नीड्स को कैटर टू किया जा सकता है।
सर, विकासनगर से आप विधायक हैं, आपने आ, आ, कुछ टाइम एक पहले ये भी कहा था कि अगर जो इससे पहले विधायक थे नवप्रभात जी, अगर उन्होंने कुछ बड़ा सोचा होता जब वो विधायक थे तो आज विकासनगर की जो तस्वीर है वो कुछ अलग होती। तो मेरा सवाल आपसे ये है कि अब आप विधायक हैं, क्या आपने कुछ बड़ा सोचा है विकासनगर के लिए?
वैसे तो मैं लीग सेट के बात करता हूं, अमूमन पॉलिटिशियंस अपने विरोधियों की तारीफ नहीं करते, लेकिन मैं नवप्रभात जी की सराहना करता हूं। वो बहुत वेल रेड आदमी हैं, अच्छे पार्लियामेंटेरियन हैं, अच्छे बहुत शालीन व्यक्ति और मेरे अजीज मित्र हैं और हमारी बहुत पर्सनल रिलेशन भी बहुत अच्छे हैं। ऐसा नहीं है बहुत सारी चीज़ों में उन्होंने अच्छे काम भी कराए। मेरा केवल कहना मात्र ये था कि उन्होंने जो बड़े चीज थे उसको नहीं एड्रेस किया। केवल सीमित यदि हम नाली, खड़ंजा, गली, फलाना ढिमकाना उस तक रखेंगे, वो भी जरूरी काम है, ऐसा नहीं है, उसकी भी आवश्यकता है, लेकिन उसके अलावा भी जैसे वो चीज जिससे वहां की इकोनॉमी ग्रो करे, रोजगार मिले, वो आ, जैसे आ, जो मेरे कॉन्स्टिट्यूएंसी में एक हरपटपुर जगह आती है, वो उत्तराखंड, हिमाचल, पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड और दिल्ली, इसका बिल्कुल एक जंक्शन है, चारों तरफ को वहां से यातायात जाता है।
रोजगार मिले,
लेकिन एक अदद मैंने कहा, मैंने इसलिए इस चुनाव में अपना एक नारा दिया था, पांच साल और पांच लक्ष्य, तो उसमें इंटर स्टेट कनेक्टिविटी के लिए काम कर, अंतरराज्यीय बस अड्डा जैसा, जिसके ऊपर मैं वॉर फुटिंग भी अभी हम लोगों ने उसके एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट को इनवाइट किया, टेंडर इनवाइट किया। एक दूसरी बात हमने कहा, बड़ी चीजों की बात कर रहा हूं, ये जो जंक्शन पे जो इतने सारे राज्यों का पर्यटक हरपटपुर आता है, उसे मसूरी जाने के लिए फिर Dehradun आना पड़ता है, फिर प्रेमनगर के उस बॉटल नेक में फंसना पड़ता है। हमने कहा हम इनको क्यों उधर से ही मसूरी के लिए कोई बाईपास क्यों नहीं देते, वो क्यों Dehradun आए, वो सीधे मसूरी जाए तो उसके लिए एक रोड कनेक्टिविटी, उसमें बहुत तेजी से काम कर रहे हैं, काफी कुछ प्रगति हमने कर ली है।
जी।
ठीक उसी प्रकार से गंगोत्री, यमुनोत्री, बद्रीनाथ, केदारनाथ, हेमकुंड साहब, ये धाम है, चार धाम, पांचवां धाम सिखों का पावन पवित्र हेमकुंड साहब है।
मैं ये कह रहा हूं वहां का सर्वाधिक यात्री पंजाब से वहां से आने वाला है और तमाम सारा यात्रा पे जाने वाला हरियाणा, पंजाब, चंडीगढ़ का। तो हमने कहा कि चार धाम का या पांच धाम का जो पार्ट ऑफ द यात्रा है वो हरपटपुर से क्यों नहीं शुरू हो? क्योंकि हरपटपुर से जाती है एन एच वन टू थ्री जो सीधे यमुनोत्री जाती है, वहां से घूमकर गंगोत्री जाती है, वहां से लेकर के। और बल्कि कई बार तो बहुत लोग जो आध्यात्मिक चीजों की, मैं तो आध्यात्मिक क्षेत्र का व्यक्ति नहीं हूं, कुछ लोग ये भी कहते हैं कि साहब वो मान्यता यह है कि सबसे पहले मां यमुना के दर्शन करने चाहिए। तो खैर उस बात में मैं नहीं जाता हूं, वो वो क्वेश्चनेबल हो सकता है, मेरी उसके बारे में नॉलेज नहीं है। धाम सभी पवित्र हैं। तो हमारी एक कोशिश है कि, और उसका मैंने एक सांकेतिक शुरुआत भी कर दी है कि चार धाम की यात्रा का कुछ पार्ट वहां से भी संचालित हो। उसके साथ मैंने एक बात कहा था कि ऑल वेदर रोड का पार्ट भी इस क्षेत्र को बनाए जाने की कोशिश करनी चाहिए। और आज मैं बहुत मुझे खुशी है और मैं आभार भी प्रकट करता हूं प्रदेश के माननीय मुख्यमंत्री जी का, त्रिवेंद्र सिंह रावत जी का, कि अभी दो दिन पहले ही, चार दिन पहले ही दिल्ली में माननीय गडकरी जी से जो मुलाकात की है माननीय मुख्यमंत्री जी ने, उसमें हरपटपुर से शुरू होने वाले N H one two three जो सीधा यमुनोत्री जाता है, उसको भी ऑल वेदर रोड का पार्ट बनाने के लिए उन्होंने पैरवी की है। तीन बड़े बात मैंने गिना। चौथी बड़ी बात मैं गिना रहा हूं, मैंने कहा एम्प्लॉयमेंट जनरेशन का कैसे काम होगा। वहां एक लखवाड़ ब्यासी बांध परियोजना है, वो परियोजना चार साल से, चालीस साल से थी, शुरू ही नहीं होती थी, शुरू होती थी रुक जाती थी, शुरू होती थी शुरू। मैंने कहा कम व्हाट में इस जो लखवाड़ ब्यासी का ब्यासी वाला पार्ट है, इसको हम चरणबद्ध तरीके से पूरा कराएंगे। और मैंने बिल्कुल उस पर तमाम सारे स्थानीय छोटे मोटे मसलों का समाधान करते हुए, और आज जो टाइमलाइन सेट की गई थी जिसको माइलस्टोन कहा जाता प्रोजेक्ट एरियाज में, उसको हमने अचीव ही नहीं किया बल्कि एडवांस में हमने उसको अचीव किया है और अहेड ऑफ शेड्यूल है, हम समय से पहले हम पूरा करने का उसको सोच रहे हैं। तो ये ये इस एम्प्लॉयमेंट जनरेशन वहां हो ही रहा है, तमाम सारे लोग उसमें काम भी कर रहे हैं, कोई ठेकेदारी कर रहा है, कोई नौकरी कर रहा है, किसी को कंपनी ने दे रखा है, किसी को यूजीवीएनएल ने दे रखा है, किसी को जो हमारा कॉन्ट्रैक्टर उसने एम्प्लॉयमेंट दे रखा है। तो ये है। इसके अलावा अगला जो लखवाड़ प्रोजेक्ट है, जो मेगा प्रोजेक्ट है, जो बड़ा प्रोजेक्ट है, जो kind of a national project है, अब उसको शुरू करने के लिए हम आगे, अब वो नेशनल प्रोजेक्ट बनेगा या हमारा खुद का कॉर्पोरेशन यूजीवीएनएल करेगा, वो तो सेकेंडरी चीज है, लेकिन वो एक बड़ा प्रोजेक्ट है, तो पांच सात साल के लिए वो एक बड़ा गतिविधि का केंद्र होगा। और इकोनॉमिक्स का बड़ा सिंपल सिद्धांत है, इसमें कोई बहुत ज्यादा हार्वर्ड स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स में जाकर के पढ़ने की जरूरत नहीं है, बहुत साफ है। जब दस पांच हजार श्रमिक कामगार किसी क्षेत्र में काम करेंगे परियोजना पे, तो आप बताइए उसके आजू बाजू बाजार ग्रो नहीं करेगा।
बाजार की अर्थव्यवस्था नहीं बढ़ेगी, उसमें रोजगार, लोगों का रोजगार सृजन नहीं हो। इसी को जोड़ते हुए अभी मैंने और क्या किया, बड़े कामों को मैं बता रहा हूं। अभी क्या किया कि विकास नगर और विकास नगर के सामने हिमाचल का एक इलाका जिसको गिरीपार का इलाका बोलते हैं, उनकी एक ही डिमांड थी हमें विकास, उनका बाजार विकास नगर है, उनकी एक ही है कि जमुना जी भी हमें एक पुल बना दीजिए। अभी सेंट्रल रोड फंड में उसकी डीपीआर सबमिट की, उसकी सैंक्शन होने वाली है। साढ़े लगभग 600 मीटर का वो पुल है यमुना जी के ऊपर, टू लेन का, उसको हम बहुत जल्दी उसको शुरू करने की स्थिति में होंगे। तो इसलिए मैंने कहा कि ये जो मेजर प्रोजेक्ट्स थे इसके ऊपर नहीं सोचा गया।
ये ये मान लिया जाए कि जो आपने चुनाव के समय कहा था पाँच साल पाँच लक्ष्य, आपने
हाँ, एक, एक, एक बड़ा मैं और गिना दे रहा हूं, वो पूरे उत्तराखंड के लिए मॉडल हो सकता है, ये भी मैं गिना रहा हूं। मेरे यहां एक एरिया है तौली, बूट, लांघा, पसौली, पीपलसार वगैरह, वो ड्राई एरिया है, बहुत शानदार एरिया है, बहुत खूबसूरत खेती है, कोई पानी का नहीं, एक बूंद पानी नहीं है, फलाना नहीं, पीने के भी लाले। पहली बार मैं ये कर रहा हूं कि यमुना कैनाल से पानी लिफ्ट करके ऊंचाई पर पहुंचाएंगे और जो ट्रेडिशनल नहर से सिंचाई करते हैं वो नहीं करेंगे। ये उत्तराखंड का पहला प्रोजेक्ट है जो 100% ड्रिप और स्प्रिंकलर से इरिगेशन होगा, कोई जमीन समतल करने की जरूरत नहीं है, ताकि लोग हॉर्टिकल्चर में जाएं, उसमें जाएं। और वो 17 करोड़ रुपए का प्रोजेक्ट है, सैंक्शन हो गया, टेंडर हो चुके हैं और उस पर काम प्रारंभ होने वाला है। तो लगभग लगभग सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट कामों पर मैं प्रोग्रेस अचीव कर चुका हूं।
सर इसके लिए आप बधाई के पात्र हैं। अगला सवाल, इस साल जो दो मुद्दे रहे वो चर्चा का विषय रहे। पहला मुद्दा था अतिक्रमण हटाओ, दूसरा मुद्दा रहा जनता दरबार। भारतीय जनता पार्टी ने जो जनता दरबार लगाया था उसमें एक व्यापारी जो हल्द्वानी के थे उन्होंने जहर खा के अपनी जान दे दी। पहला सवाल मेरा अतिक्रमण हटाओ आंदोलन से है, या इसे आंदोलन ही कहा जाए, क्या हाईकोर्ट के ऑर्डर पे सरकार ने अतिक्रमण हटाया या सरकार ने प्री प्लानिंग की थी इसकी?
इसको ऐसा कहा जाए, कोर्ट के ऑर्डर का समाधान करना किसी भी सरकार की जिम्मेदारी है। राज्य सरकार ने जो न्यायपालिका की उसकी सैंक्टिटी को इन टोटो मेंटेन करने के लिए अदालत के आदेशों का आदर हो, उस एक्सटेंट तक कदम उठाए। लेकिन सरकार ने हर संभव कोशिश की इस बात के लिए कि अनावश्यक रूप से लोगों को किसी प्रकार से परेशानियां ना हो, लेकिन यह व्यवहारिकता है। अतिक्रमण जैसे विषय पर जब हम कोई भी किसी भी तरह का करेंगे तो कुछ डिमोलिशन होता है, किसी को डिस्प्लेसमेंट होता है, किसी की टूट फूट होती है, किसी को अपने चीज़ों को रेस्टोरेट करने में चीज़ों को समय लगता है, तो उसमें कठिनाइयाँ होना स्वाभाविक है। लेकिन हमें यदि हम टोटलिटी में सोचें तो हमेशा अभी तक की यदि आप जितना मैं समझता हूं इसके ऊपर बाकायदा स्टडीज है, इकोनॉमिक स्टडीज है बाकायदा इसके ऊपर, कि जिस प्रकार से अतिक्रमण की वजह से ट्रैफिक जाम्स, तमाम तरीके के ट्रैफिक के संचालन में और तमाम तरीके का जो फ्यूल का नुकसान होता है और तरीके परेशानी उत्पन्न होती है, पार्किंग नहीं हो पाती है, लोग खड़े नहीं हो पाते, तो अंततः कारोबारी लोगों को भी नुकसान होता है, उनका business ग्रो नहीं करता है। लेकिन एक मिसनोमर है कि ये भ्रांति बनी रहती है कि साहब हम इस फुटपाथ पे डटे हुए हैं, जबकि स्थिति क्या होती है, मोटरसाइकिल रुकती है तो पुलिस वाला कहता है यहां से निकलते चलो चलो चलो। यदि Dehradun में आप क्लॉक टावर से चकराता रोड का जो बॉटल नेक था, जब तक वो खुला नहीं था तब तक वहां पर शून्य था कारोबार, कोई खड़ा भी नहीं होता था। इस बात के लिए जदोजहद करता था कि यहां से बाहर कैसे निकलूं। वहां वो बॉटल नेक खुला, अब पार्किंग लाइन भी है, वहां पे लोग कारोबार भी करते हैं, वहां पे लोगों ने चीजों को व्यवस्थित भी किया। तो कुल मिलाकर के, और फिर दूसरी बात एक और है, मोदी जी जिस चीज पे काम कर रहे हैं, हम Dehradun को स्मार्ट सिटी बनाने का सपना देखते हैं, हम Dehradun को स्मार्ट शहर बनाना चाहते हैं, तो उसकी शुरुआत किस चीज से होगी? अतिक्रमण मुक्त सड़कों से। और मैंने तो बाकायदा, मैं बल्कि आपसे शेयर करूंगा इस इंटरव्यू के, चाहे तो आप देखेंगे, बाकायदा एक प्रोफेसर साहब ने पेडेस्ट्रियन के फुटपाथ पे लोगों के अधिकार किस तरीके से सुरक्षित रहें, ये बाकायदा अदालती अधिकार है, कानून है बाकायदा इस बात के लिए कि फुटपाथ पे चलने वाले लोगों को उनके भी कानूनी अधिकार है। तो इसका हम लोगों को सबको सम्मान करना सीखना चाहिए। और साथ ही साथ, लेकिन आपको बड़ी बात यह भी कह रहा हूं कि जिस प्रकार से पहले की जो गवर्नमेंट थी, कांग्रेस गवर्नमेंट, उसने फॉर पॉलिटिकल रीजन एक बात कहा कि हम मलिन बस्तियों का नियमितीकरण करेंगे, और जब उसको इंप्लीमेंट करने लग गए तो पूरे Dehradun में केवल 35 परिवार उस, उसके दायरे में आए। लेकिन त्रिवेंद्र सिंह रावत जी की सरकार ने, भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने एक वेल कंसीडर्ड व्यू पॉइंट लिया, एक वेल कंसीडर्ड डिसीजन लिया कि बाकायदा उसके लिए ऑर्डिनेंस लाए, बिल लाए कि हम तब तक मलिन बस्तियों को उजड़ने का कोई काम नहीं होने देंगे जब तक उनका प्रॉपरली रीलोकेट करने के लिए, जब तक उनका ठीक से पुनर्वास नहीं होता। तो साथ ही साथ बहुत बड़े स्केल पर रिलीफ देने का भी काम किया और जो बस्तियों में रहने वाले लोग थे उनको संरक्षण देने का भी काम किया। इसलिए किसी प्रकार की पहले से कोई साजिश थी, ये तो दूर दूर तक की कोई बात
सर, जो दूसरा विषय था, जनता दरबार लगता है और एक व्यापारी आते हैं और जहर खा के अपनी जान, ये कहें कि,
यस, हाँ, उसको उसमें मैं थोड़ा सा आपको करेक्ट करूंगा। भारतीय जनता पार्टी के कार्यालय में होने वाले जनता दरबार में किसी ने जहर नहीं खाया, पहले तो क्लियर कर ले। बाकायदा वीडियो शूट हुआ है उस पूरे घटना का, जो मृतक है वो बाकायदा एक गाड़ी में बैठ करके भारतीय जनता पार्टी के दफ्तर से बाहर किसी जगह पर। अब यह भी सोचने की बात है कि जो आदमी जहर खा रहा है वो वीडियो शूट कर रहा है, इसका मतलब कोई शूट कर रहा है ना उसका, वो खुद तो नहीं शूट कर रहा ना कोई, नहीं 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 कोई शूट कर रहा है ना, जहर खाने वाला तो नहीं शूट कर रहा ना, कोई शूट कर रहा है।
लेकिन सर अपनी जान, जान से बड़ी चीज या लेकिन सर अगर कोई
अच्छा, और वो ये कह रहा है कि मैं जहर खा के भारतीय जनता पार्टी के कार्यालय में अब जा रहा हूं, तो how the BJP can be hold responsible for that. और फिर आ, इस, इस, इस परिपाटी को यदि हम कहेंगे कि क्या हम मुश्किल में रहने वाले हर नौजवान को, कारोबार में नुकसान उठाने वाले हर व्यक्ति को, या निजी जीवन में कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में सफल ना हो पाने वाले हर नौजवान को इस बात के लिए तो प्रेरित नहीं कर सकते ना कि आत्महत्या उसका कोई अंतिम पड़ाव है। जीवन संघर्ष है। हमें किसी व्यक्ति का जीवन जाता है, अफसोसजनक है, बहुत तकलीफ हुई। और मैं तो लगातार माननीय मुख्यमंत्री जी ने मुझे ये बाकायदा ये दायित्व सौंपा कि जितने दिन तक वो व्यक्ति अस्पताल में रहा, नियमित रूप से मैं मैक्स हॉस्पिटल में उनकी देखभाल करता रहा और मुझे समन्वय करने का, देखभाल करने का, कोऑर्डिनेट करने का मुख्यमंत्री जी की तरफ से व्यक्तिगत तौर पर ये जिम्मेदारी दी गई। बहुत तकलीफ भी हुई, लेकिन फिर भी मैं ये कह रहा हूं, एक नौजवान का जीवन गया, उसके लिए तो बहुत मलाल है, उसकी तो कभी कोई भरपाई नहीं हो सकती, लेकिन राजनीतिक कारणों से ऐसी चीजों का समर्थन भी नहीं किया जा सकता है, इसका महिमा मंडन भी नहीं किया जा सकता है, ये भी हमें समझना है।
सर सवाल, सवाल मेरा ये था कि क्या इस इंसिडेंट से सरकार की शाख में कोई ये कहे कि कोई बात उठी?
सरकार का ये विषय ही नहीं था ना। एक व्यक्ति ने निजी स्तर पर कई लाख रुपए का, आ, अपने ट्रांसपोर्ट का business था उनका, कई लाख रुपए का उन्होंने बैंकों से कर्ज लिया, किसी वजह से उनका business में लॉसेस हो गए, वो टाइमली उसको अपना, और उसमें एक मजे की बात यह है, जो मजे की बात नहीं, मतलब उसका एक पक्ष ही है, I am sorry मैं करेक्ट कर रहा हूं, गलत शब्द मैंने इस्तेमाल कर दिया। एक, जब उसकी तहकीकात की गई तो सरकार ने इस बात की भी तहकीकात की कि ऐसा तो नहीं है कि जिन बैंकों से लोन लिया गया तो उन बैंकों ने कोई कोअर्सिव मेजर का इस्तेमाल किया हो, कोई उनके ऊपर ज्यादती की हो, तो यहां तक कि किसी बैंक ने उनको नोटिस तक सर्व नहीं किया था। उनके ऊपर कर्जे जरूर थे, लेकिन किसी बैंक ने उनको नोटिस तक सर्व नहीं किया था, कोअर्सिव मेजर तो दूर की बात है। तो इतना इंपल्सिव होकर के एक नौजवान या एक मध्यम आयु के व्यक्ति ने ऐसा कदम उठाया, बहुत दुर्भाग्यपूर्ण था। लेकिन उनके परिवार के प्रति, उनके बच्चों के प्रति पूरी सहानुभूति हमारी है और निश्चित रूप से कोई भी, किसी के भी परिवार में घटना होती है तो एक इंसान के नाते दुखी होना स्वाभाविक है।
गैरसैंण का मुद्दा पिछले कुछ समय से छाया हुआ है। आपकी पार्टी के जो प्रदेश अध्यक्ष हैं भट्ट जी, गैरसैंण में सत्र कराना नहीं चाहते, लेकिन सरकार कहती है ये निर्णय हमारा है कि हम गैरसैंण में सत्र कराएं या ना कराएं। आपकी पार्टी में सरकार और जो अध्यक्ष जी हैं उनके बीच में ही मतभेद है, आपका क्या क्या नजरिया
नहीं, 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 ये, ये बिल्कुल गलत परसेप्शन है, बिल्कुल गलत परसेप्शन है, कोई मतभेद नहीं है। आ, पार्टी और जो प्रदेश अध्यक्ष जी की बात है वही राज्य सरकार ने कही है और ये जाहिर तौर पर ये कॉन्स्टिट्यूशनली यही मैंडेट है कि विधानसभा का सत्र तो महामहिम राज्यपाल आहूत करता है और कैबिनेट के रिकमेंडेशन पर आहूत करता है, तो दोनों बातें परफेक्ट हैं। जहां तक गैरसैंण का सवाल है, भारतीय जनता पार्टी का नजरिया बहुत साफ है। भारतीय जनता पार्टी की सरकार बहुत तेजी से गैरसैंण के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप कर रही है। गैरसैंण को केवल केवल एक राजनीतिक रस्म अदायगी के लिए सिंबॉलिक तरीके से केवल वहां सत्र कराया जाए, उसको हम ज्यादा महत्वपूर्ण नहीं मानते। हम महत्वपूर्ण ये मानते हैं कि गैरसैंण एक इंपॉर्टेंट डेस्टिनेशन के रूप में विकसित हो और जब वहां इंफ्रास्ट्रक्चर का प्रॉपर इंतजाम हो तो यदि वहां विधानसभा का सत्र चलता है तो विधानसभा का फिर बाकायदा कामकाज हो। ये ना हो कि साहब हम गए हैं तो हर कोई ये सोचने लग जाए भैया वापस किस दिन बोरिया बिस्तर बांधना और कितना जल्दी वापस जाना है। तो कुल मिलाकर के इसको इस प्रकार से छीना झपटी का विषय नहीं बनाना चाहिए। केवल और केवल पॉलिटिकल स्कोर करने के लिए बयानबाजी का विषय नहीं बनाना चाहिए, बल्कि वहां की जो वहां इंफ्रास्ट्रक्चर की स्थिति क्या है, पेयजल की स्थिति क्या है। जैसे मैं एक बात आपसे बता रहा हूं, जब नवंबर के अंदर वहां विधानसभा का सत्र हुआ था, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि ठंड नहीं पड़नी चाहिए, पहाड़ों पे नहीं जाना चाहिए, क्योंकि इंफ्रास्ट्रक्चर का पूरा इंतजाम नहीं है।
तो लौटना पड़ा।
मैं नहीं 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 लौटना नहीं पड़ा। मेरा अलग एक स्वभाव है, मैं विधानसभा के हाउस के बाद आजू बाजू घूमा तो जिस प्रकार से मैंने देखा पुलिस का जवान जिस तरीके के कड़ाके के ठंड में कूड़े आसमान के नीचे, उसको रहने का प्रॉपर कोई इंतजाम नहीं, छोटा कर्मचारी दर दर की ठोकरें खा रहा है, एमएलए को तो कोई फर्क नहीं है, बहुत बढ़िया फ्लैट्स हैं, हीटर लगे हुए हैं, फलाना है, लेकिन वो भी तो इंसान है, और जिस तरीके से हमने उनको देखा कि किस मुश्किल और किस कठिनाइयों में थे, तो मैं आपको बता रहा हूं, मैं ऑन कैमरा कह रहा हूं इसको, मैंने कभी इस बात को मीडिया में कहा नहीं। तो मैंने दूसरे दिन विधानसभा के अंदर बैठते ही, सदन के अंदर बैठ करके मैंने इमीडिएटली वहीं से एक नोट चीफ सेक्रेटरी और डीजीपी के लिए हाउस के अंदर से लिख करके भेजा कि मुझे तकलीफ हुई कि हमारा पुलिस का जवान वगैरह जो हम सबके सुविधाओं के लिए यहां तैनात है, वो इसलिए हार्डशिप में किसी को चाय नहीं मिल रही है, किसी को खाना नहीं, फलाना, तो इस तरह पर के। और मैं लेकिन मैं बहुत संवेदनशीलता के साथ मुख्य सचिव ने और डायरेक्टर जनरल पुलिस ने, डीजीपी ने तुरंत एक्ट अपॉन किया और बाकायदा अधिकारियों की टीम बना करके और तमाम सारी व्यवस्थाओं को ठीक करने का काम किया। तो हम ये कह रहे हैं कि हम केवल विधायकों की, मंत्रियों की और कुछ बड़े अधिकारियों की सुख सुविधाओं की बात ना करें। जब हम विधानसभा का सत्र करेंगे और विधानसभा का सत्र करने की बात करते हैं तो तमाम सारा जो सरकारी पैराफर्नेलिया है जो मूव करता है उसके साथ, इंसान तो सभी है ना, तो सुविधाओं का सबको दरकार होती है और निश्चित रूप से उस इंफ्रास्ट्रक्चर को खड़ा करने में कुछ तो वक्त लगे।
सर, जाते जाते एक छोटा सा सवाल और छोटा सा आंसर चाहूंगा। उत्तराखंड जैसे राज्य में क्या स्टिंग होने चाहिए? क्योंकि स्टिंग के कारण दो सरकारों में खलबली मच चुकी है, हरीश रावत सरकार में भी खलबली मच चुकी है और कहीं ना कहीं त्रिवेंद्र जो रावत सरकार है वो भी कुछ असमंजस की स्थिति में दिखाई दी।
नहीं, त्रिवेंद्र सिंह रावत जी की सरकार तो बिल्कुल असमंजस की स्थिति में नहीं है, क्योंकि यदि त्रिवेंद्र जी असम-, असमंजस की स्थिति में होते तो इतना बोल्ड फेस नहीं वो पुटअप करते कि भैया जिसको चाहो परेड ग्राउंड में स्क्रीन लगा करके आप अपना स्टिंग दिखाइए। ये तो जब मॉरल ग्रिड किसी का पक्का होगा ना, अपने पे भरोसा होगा, तभी आदमी बोलता है, ठीक है। और दाल में कुछ काला होता है तो बॉडी लैंग्वेज चेंज हो जाती है। लेकिन मैं एक बात कह रहा हूं, जर्नलिज्म पे हम सवाल नहीं उठाते।
सवाल यह है, क्या स्टिंग
जर्नलिज्म लोकतंत्र का एक फोर्थ पिलर हम लोग कहते हैं, चौथा स्तंभ है, उसकी स्वतंत्रता का हम सम्मान करते हैं।
सर ये
लेकिन स्टिंग के नाम पर हम षड्यंत्र रचें,
ये गलत है।
हम, हम दूसरे के मुंह में दूसरे के शब्द रख करके कहलवाएं, या सा-, सामान्य रूप से किसी के हंसी मजाक को फलाना चीजों को बना करके और उसको कहें कि फलाना कहलवा दिए करके, तो जाहिर तौर पर कहने का मतलब स्टिंग के नाम पर ब्लैकमेलिंग का जो एक स्टाइल है वो तो गैरकानूनी है, वो नहीं होना चाहिए। हां, जहां कहीं करप्शन है, जहां कहीं अनाचार है, जहां कहीं दुराचार है, वो एक्सपोज होना चाहिए। क्यों नहीं होना चाहिए? बिल्कुल होना चाहिए। और बिल्कुल जो इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म है उसका पूरा सम्मान होना चाहिए। लेकिन इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म के भी तो एथिक्स कुछ होंगे ना, एथिक्स तो उसके भी हैं।
अनएथिकल वर्किंग कहीं पर भी होगी, किसी भी क्षेत्र में हो, सरकारी कामकाज में हो, जर्नलिज्म में हो, तो अनएथिकल जो चीजें होगी निश्चित रूप से उसको डिस्करेज करने की जरूरत है कि नहीं तो उससे फिर समाज में बहुत कुरीतियां पनपती हैं।
चौहान जी, आपने अपना कीमती समय हमें दिया, बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you very much.
ये थे munna singh chouhaan जी, जिन्होंने अलग-अलग विषयों पर अपनी बात रखी, अपना नजरिया रखा। आप देख रहे थे आपकी बात संवाद365 के साथ। नमस्कार।